मूवी की स्टार्टिंग लिंडा नाम की एक लड़की से होती है जो कि अडल्ट फिल्म इंडस्ट्री में काम करती है। हाल ही में उसकी मूवी आसमान को छू रही थी, पर फिर भी वो अपसेट है, परेशान है। इस जगह स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है। 1970 फ्लोरिडा में दिखाया जाता है। पात्से और लिंडा दोनों सनबाथ ले रही थी। पात्से लिंडा की क्लोज फ्रेंड है। पात्से अपने इनर को रिमूव करती है। लिंडा को ये देख करके अच्छा नहीं लगता। तभी लिंडा की मदर आज जॉब से घर जल्दी लौट आई है। वो उन दोनों को इस कंडीशन में देख करके उन पर गुस्सा करती है। रात को पात्से और लिंडा एक क्लब पहुंचती है। वहां पर दोनों डांस कर एंजॉय करती हैं। दूर खड़ा बंदा जिसका नाम होता है चक ट्रेनर लिंडा को ही देख रहा होता है। चक उन दोनों से जाकर के बात करता है कि तुम दोनों डांस करके भी अच्छा पैसा कमा सकती हो। इस बात पर लिंडा को यकीन नहीं होता। चक बोलता है तुमको देखने के लिए मैं बहुत सारे पैसे दे सकता हूँ। चक और उन दोनों के बीच में बातों बातों में अच्छी फ्रेंडशिप हो जाती है। एक रात लिंडा चक से मिलने पार्टी में जाना चाहती है तो उसकी मदर उसे ढेरों क्वेश्चंस करती है, जैसे कि किसकी पार्टी में, कहाँ पर, किसके साथ में, सब बता देने पर वो उसे जाने देती हैं। दरअसल लिंडा की मदर कंजर्वेटिव थी। दरअसल ये चक और लिंडा की एक डेट पार्टी थी। चक और लिंडा दोनों साथ में खुश थे, बातें कर रहे थे। लिंडा उसे बोरिंग समझती है तो चक उसे किस करते हुए बोलता है कि तुम कितनी इंटरेस्टिंग हो। इसके बाद में वो उसे उसके घर छोड़ने आता है। लिंडा चक के साथ में ऑनेस्ट रिलेशनशिप रखना चाहती है, इसीलिए वो उसे सब बताती है कि एक साल पहले वो प्रेग्नेंट हो गई थी, पर चक को इस सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो उसके पेरेंट्स से मिलने का बोलता है और नेक्स्ट डे लिंडा उसे डिनर पर इनवाइट भी करती है। डिनर टेबल पर चक उसके पेरेंट्स को इम्प्रेस करने की पूरी पूरी कोशिश भी करता है। आफ्टर डिनर दोनों किचन में थे और लिंडा के पेरेंट्स टीवी देख रहे थे, तो वो दोनों किचन में ही इंटीमेट होने लगते हैं। इसके बाद में चक मूवी का बहाना बना करके लिंडा को अपने साथ अपने घर ले आता है और घर पर भी ये दोनों इंटीमेट ही होते हैं। लिंडा को लौटने में घर पर देर हो जाती है। देरी की वजह से लिंडा की मदर उसे बहुत मारती है। गुस्से में लिंडा नेक्स्ट डे ही घर छोड़ करके चक के साथ रहने के लिए उसके घर चली जाती है। कुछ दिन बाद चक ने घर पर पार्टी रखी है। लिंडा के दोस्त पात्सी भी आई हुई है। चक ने पार्टी के दौरान अडल्ट मूवी प्ले की थी और वो मौका देख करके पात्सी के क्लोज आने लगता है, उसे किस करने की कोशिश करता है, पर पात्सी को अच्छा नहीं लगता। वो वहाँ से दूर हट करके लिंडा के क्लोज आ जाती है और लिंडा को चक के पास भेज देती है। लिंडा ने भी ये मूवी फर्स्ट टाइम देखी थी और उसे वो पसंद भी नहीं आती, तो चक उसे वही सब प्रैक्टिस करने का बोलता है जो भी वो मूवी में देखता था। पर लिंडा को ये सब करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, पर चक की खुशी के लिए वो सब करती थी। दोनों जल्दी शादी भी कर लेते हैं। एक दिन लिंडा को चक को पुलिस स्टेशन से बेल पर छुड़ाना पड़ता है। लिंडा जब उससे उसकी वजह पूछती है तो उस पर वो गुस्सा करता है और उस दौरान लिंडा को ये पता चलता है कि बार्ट डांसर के अलावा चक प्रोस्टिट्यूशन का भी काम कराता है। चक उसे समझाता है कि हमें बहुत सारे पैसों की ज़रूरत है, हमको कुछ तो जल्दी ही करना होगा और तुमको भी बहुत ज़रूरत रहती है और हर बार मैं ही तुम्हें हेल्प करता हूँ। और नेक्स्ट डे ही चक लिंडा को एक प्रोडक्शन कंपनी में लेकर के जाता है, जहाँ पर लिंडा को अडल्ट फिल्म के लिए कास्टिंग के लिए ऑडिशन देने को कहा जाता है। पर लिंडा इस सब के लिए तैयार नहीं थी, उसके लिए सब कुछ नया था। उसकी कंडीशन को देख करके डायरेक्टर चक को बोलता है, ये लड़की काम नहीं कर सकती, जिस पर चक उसे अपना और लिंडा का पर्सनल वीडियो दिखाता है, जो कि उसके खुद के बेडरूम का, खुद का और लिंडा के इंटीमेट के दौरान का वीडियो था, जिसे देख करके डायरेक्टर चौंक जाता है और लिंडा के साथ काम करने को तैयार हो जाता है। जल्द ही शूटिंग स्टार्ट हो जाती है। फिल्म का इन्वेस्टर एंथनी भी उसकी तारीफ करता है क्योंकि उसने भी उसका वही पर्सनल वीडियो देखा था। मूवी का एक्टर हैरी भी लिंडा से आकर के बात करता है। जल्दी ही मूवी का पहला सीन शूट इजीली हो जाता है। नेक्स्ट डे लिंडा को हैरी के साथ में इंटीमेट होने का सीन शूट करना था। एंथनी नहीं चाहता कि लिंडा के साथ में उस दौरान उसका हस्बैंड चक वहाँ पर मौजूद हो। तब उसका एक बंदा बर्ची चक को रील लाने का बोलता है कि हमारे पास शूट करने के लिए रील नहीं है। चक को ना चाह करके भी जाना पड़ता है, हालांकि वो उस समय उसके साथ रहना चाहता था। लिंडा का शूट स्टार्ट होता है। लिंडा की परफॉर्मेंस को देख करके सभी हैरान थे। हैरी उसके आगे कम था। शूटिंग के बाद में पार्टी की जाती है। चक लिंडा को एंथनी के पास बैठने का बोलता है। दरअसल वो उसकी गोद में उसको बैठने का बोल रहा था, लेकिन लिंडा उसकी बात नहीं सुनती, वो उसे मना कर देती है और हैरी के पास बैठना उसे अच्छा लगता है। इसके बाद में मूवी के पोस्टर्स के लिए लिंडा का शूट किया जाता है। लिंडा की मूवी डीप थ्रोट थिएटर में आ चुकी थी और काफ़ी बड़ी हिट भी हो रही थी। मूवी के फर्स्ट वीक में ही उसको थर्टी थाउजेंड डॉलर की अर्निंग भी होती है। लिंडा का सपना मूवी स्टार बनना था, जो कि अभी पूरा नहीं होना था। अब लिंडा के इंटरव्यूज़ वगैरह होने लगे थे। इस सबसे लिंडा की लाइफ ग्लैमरस लाइफ बन चुकी थी। लिंडा इस सबसे काफ़ी खुश थी। वहीं लिंडा के पेरेंट्स परेशान और दुखी थे। उनको उसका ये सब करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। लॉस एंजल्स में दिखाया जाता है एक पार्टी में लिंडा ह्यूग हेफनर से मिलती है। लिंडा उसके साथ में खुश थी, जो कि एक प्ले बॉय टाइप का बंदा था। ह्यूग लिंडा को कहता है कि वो उसे मूवी स्टार बनाने में उसकी हेल्प कर सकता है, क्योंकि उसके अंदर वो सब क्वालिटी थी। कुछ समय बाद में दिखाया जाता है लिंडा ने वो सब काम करना बंद कर दिया है और एक बुक लिख रही है। और इस जगह हमें ये पता चलेगा कि दरअसल हकीकत में लिंडा के साथ में क्या-क्या हुआ था। चक से शादी करने के बाद में चक उसे हर तरह से मजबूर करता था और कुछ भी कराता था। उस सब में एक दिन लिंडा हर्ट भी हो जाती है, पर चक अपनी मीठी मीठी बातों में उसे मना लेता है और लिंडा भी मान जाती है। और फिर उसके पास में कोई और ऑप्शन भी नहीं था, क्योंकि घर वो पहले ही छोड़ चुकी थी। और जब फाइनेंशियल प्रॉब्लम स्टार्ट हुई तो चक ने लिंडा को एक डॉक्टर से इंट्रोड्यूस करवाया। डॉक्टर को लिंडा बहुत पसंद आई, तो चक ने लिंडा को उसकी मर्जी के अगेंस्ट डॉक्टर के साथ में इंटीमेट होने को कहा। यह सिलसिला हर रोज का हो गया था। चक ने लिंडा से प्रोस्टिट्यूशन कराना स्टार्ट कर दिया था।
जब भी वो उसका कहा नहीं मानती तो वो उसे पूरी तरह से हर्ट करता था, उसे टॉर्चर करता था। एक दिन इस सबसे परेशान होकर के वो अपनी मदर से पूछती है कि क्या वो कुछ दिन उनके साथ में रह सकती है, पर उसकी मदर ने भी उसे सपोर्ट नहीं किया। उनका कहना था जो तुम्हारा हस्बैंड कहता है वही करो, सब ठीक हो जाएगा। हस्बैंड को तुमको हर हाल में खुश रखना होगा, अगर वो खुश रहेगा तो तुम भी खुश रहोगी। लिंडा इस सबसे बहुत रोती है। वो बस वन नाइट स्टे करना चाहती थी अपनी मदर के पास में, लेकिन उसकी मदर चक को कॉल कर उसे ले जाने का बोल देती है। घर पर पहुंचने पर दोनों के बीच में काफ़ी झगड़ा भी होता है, क्योंकि लिंडा अब वापस से वो सब काम करना नहीं चाहती। पर चक उसे बोलता है तुम अब एक मूवी करोगी, पर लिंडा मना करती है। तो चक उसे कहता है उसने उसके उस रोल के लिए बहुत मेहनत की है, उसे वो करनी ही होगी, और उस पर गन पॉइंट कर रेडी करता है। मतलब कि अब लिंडा को सब कुछ मजबूरन करना पड़ रहा था। जब लिंडा चक की कोई बात नहीं सुनती या फिर वो उसे कुछ नहीं बताती तो वो उसे बुरी तरह से टॉर्चर करता था। एक दिन शॉपिंग के समय लिंडा को पात्सी मिलती है। पात्सी सब जानती है, वो उसकी हेल्प करना चाहती है, पर उससे पहले उसे लिंडा की परमिशन की ज़रूरत थी, पर लिंडा चाहकर भी कुछ नहीं कर पाती। अब चक और एंथनी नेक्स्ट मूवी के पेमेंट को लेकर के आपस में बातें करते हैं, पर एंथनी कहता है कि उसके लिंडा से ये सब बात हो चुकी है, वो उसे डबल पैसे देने वाला है, पर लिंडा ने चक को नहीं बताया था। इसके लिए चक उसे हमेशा के जैसे टॉर्चर करता है। एंथनी से वो एडवांस लेने के बाद में चक घर भी खरीद लेता है। अब लिंडा की लाइफ कम्प्लीटली चक ही कंट्रोल कर रहा था। अब उसने सेक्स टॉय का बिजनेस स्टार्ट कर दिया था। लिंडा की फेक ऑटोबायोग्राफी भी तैयार करवाता है। एंथनी चक से मिलने आता है और उससे लिंडा को एक और मूवी करने के लिए रेडी करने का बोलता है। लिंडा की मूवी का प्रीमियर होता है जहां पर ह्यूग उसके साथ में इंटीमेट होना चाहता है। लिंडा इन सबसे परेशान होकर के अपने पेरेंट्स से ऑन कॉल बात करती है। उसके फादर को उसका ये सब काम करना अच्छा नहीं लगता। उनको लगता है कि शायद उनकी परवरिश में कोई कमी रह गई। चक लिंडा से कहता है अब तुम्हें और एक मूवी करनी होगी। लिंडा रेडी नहीं होती। चक उसे एक पार्टी के बहाने लेकर के जाता है और उसका सौदा करता है, जिसमें उसके साथ में एक साथ में कई लोग उसके साथ में ज़बरदस्ती करते हैं। ये एक तरह से चक उसे मूवी के काम ना करने की सज़ा दे रहा था। इसके बाद में लिंडा वहाँ से भागने की कोशिश करती है। जब वो घर लौटती हैं पर चक उसे पकड़ लेता है। तभी पास से पुलिस गुजरती है तो वो लिंडा को पहचान जाती है। चक कहता है कि मैं इसका हस्बैंड हूँ और हम घर ही जा रहे हैं। लिंडा भी चक से डरी हुई थी तो वो कुछ बोल नहीं पाती। अगली सुबह चक के जागने से पहले लिंडा वहाँ से भाग करके एंथनी से कांटेक्ट करती है। एंथनी भी उसे फुल सपोर्ट करता है और उसके रहने के लिए भी अरेंजमेंट करता है। चक लिंडा को ढूंढते ढूंढते उस तक पहुंचता है जहां पर उसे एंथनी मिलता है, क्योंकि लिंडा को उसने कहीं और शिफ्ट कर दिया था और वो चक को बहुत मारता है और लिंडा से दूर चले जाने का बोलता है। आफ्टर सिक्स ईयर लिंडा को दिखाया जाता है और अब वो अपनी खुद की बायोग्राफी लिख रही है।
उसकी अपनी फैमिली भी है जिसमें उसका हस्बैंड और उसको एक बेटा भी है जिसमें वो बहुत खुश है। पब्लिशर का कॉल आता है कि उसकी स्टोरी अप्रूव हो गई है। लिंडा का हस्बैंड उसे पूछता है कि क्या वो ये सच में करना चाहती है, पर लिंडा का कहना है कि उसकी सच्चाई के बारे में सबको पता चलना चाहिए। लिंडा की बुक फेमस हो जाती है। लिंडा का लाइव इंटरव्यू भी लिया जाता है जिसमें उसे पूछा जाता है कि जब उसके साथ में ये सब हो रहा था तो उसने आवाज़ क्यों नहीं उठाई। लिंडा बताती है, हमको सोसाइटी में गर्ल्स को यही सिखाया जाता है कि हर हाल में खुश रखना है अपने हस्बैंड को, जैसा वो बोले हमको ठीक वैसा ही करना है। लिंडा के मदर ने भी उसको यही सब कहा था, जो कि ये सब इंटरव्यू में देख रही थी और उसी ने लिंडा को कहा था। इस सबसे उसे गिल्टी फील होता है। कुछ टाइम के बाद में लिंडा के पेरेंट्स उसे घर बुलाते हैं, एक दूसरे के गले लग करके वो बहुत रोते हैं और इस जगह हमारी आज की एक्सप्लेनेशन खत्म हो जाती है।